हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम एक ऐसी नई कंपनी को अपडेट कर रहे हैं जिसको आप नहीं जानते होंगे, ठीक है। और ये क्यों अपडेट कर रहे हैं? क्योंकि दोस्तों लगभग नवंबर मंथ में एक अपडेट आया था, एक रिपोर्ट आई थी, ठीक है, कि नवंबर और दिसंबर में लगभग तीन लाख पिचहत्तर हजार करोड़ का बिजनेस हो सकता है। तीन लाख पिचहत्तर हजार करोड़ का, ठीक है। अब तीन लाख पिचहत्तर हजार करोड़ का बिजनेस ये अकेली कंपनी नहीं करेगी, ये एक सेक्टर करेगा, एक इंडस्ट्री करेगी, और उसके चलते इस कंपनी को क्यों फ़ायदा होगा, कैसे होगा, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। अभी तो खाली नवंबर और दिसंबर का ही अनुमान लगाया गया है, बाकी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई ये तो अभी लगाया ही नहीं है, ठीक है। खाली ये दो महीने में ही इतना बड़ा बिजनेस हो जाएगा। तो ये दो महीने के चलते इस कंपनी का जो क्यू थ्री का नंबर है वो बहुत खतरनाक आ सकता है। और ये कंपनी एकदम प्रीमियम क्वालिटी का बिजनेस करती है, प्रीमियम क्वालिटी का, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ मार्केट। मार्केट की अगर मैं बात करता हूँ तो अभी हल्की सी तेज़ी के साथ अठारह हज़ार दो सौ उन्नीस रुपये पर ट्रेड करा है। बाजार ने आज हाई लगाया अठारह हज़ार दो सौ पैंसठ और लो लगाया अठारह हज़ार दो सौ दस का। अब देखते हैं आज दोस्तों बाजार का मतलब आखिरी हफ्ता है साल का, और साल का आज आखिरी दिन भी है, ये मान के चलिए बाजार के हिसाब से। अब जब नया बाजार ओपन होगा तो नए साल में ओपन होगा, तो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा। हर कोई चाहता है कि मैं ऐसे शेयर में इन्वेस्टमेंट करूं जो मुझे 2023 में एक अच्छा रिटर्न दे के जाए। तो आप लोगों के लिए ये कंपनी जो मैं आपको अपडेट कर रहा हूँ काफ़ी बढ़िया हो सकती है। क्यों, कैसे, सब चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए सबसे पहले जो न्यूज़ आया था ना उसको मैं आपको अपडेट करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइव मिंट की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लेकर आया हूँ। अभी यहाँ पर बताया गया ये है सिटी के द्वारा, ठीक है, सात नवंबर को ये अपडेट आया था कि बेटिंग सेक्टर, बेटिंग सेक्टर में दोस्तों जो बिजनेस होगा वो तीन लाख पिचहत्तर हजार करोड़ का होगा। कब से कब तक? ये होगा खाली चार नवंबर से, ठीक है, चौदह दिसंबर तक, मात्र इतने ही दिन का। मतलब अगर मैं बात करता हूँ तो दो महीने दस दिन, दो महीने दस दिन का ही ये बिजनेस है। और अभी चौदह दिसंबर के बाद का तो जोड़ा ही नहीं है, खाली यही रिपोर्ट आई थी। तो शादियों की जो, शादियों में जो पैसा खर्च होगा, ठीक है, वो लगभग तीन लाख पिचहत्तर हजार करोड़ का होगा और इसमें लगभग बत्तीस लाख शादियां होगी, ऐसा रिपोर्ट निकल के आया था। अब इसमें दोस्तों, अब आपको तो पता है कि जब शादियां होती है तो कहाँ कहाँ पर आप पैसा खर्च करते हो, ठीक है। आप अगर किसी दूसरे की शादी में जा रहे हो तो आप उसको सोचते हो कि मैं कुछ अच्छा सा गिफ्ट दूं, ठीक है। शादियों में जो पैसा खर्च होता है वो तो अलग है कि एफ एम सी जी में होता है, हॉल बुक करने में होता है, ठीक है, कपड़े खरीदने में होता है, शू खरीदने में होता है, सोने चांदी खरीदने में होता है और ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है। लेकिन आप किसी व्यक्ति के बिज़नेस में अगर आप मतलब किसी शादी में जा रहे हो या पार्टी में जा रहे हो तो आप उसको कुछ अच्छा गिफ्ट देना चाहते हो कि यार वो मेरा गिफ्ट देख के सोचे कि हाँ उस व्यक्ति ने अच्छा गिफ्ट मुझे दिया। तो सबसे पहले आप क्या सोचते हो कि मैं घड़ी गिफ्ट करूँ, ठीक है। सबसे पहले दिमाग में यही आता है कि एक प्री-, प्रीमियम क्वालिटी की घड़ी मैं आपको क्या करूँ, गिफ्ट करूँ। और वो बंदा जिसकी शादी वो भी ये सोचता है कि मैं महंगे दाम की एक अच्छी क्वालिटी की दोस्तों क्या करूँ, घड़ी लूँ। तो इससे क्या होता है, घड़ी का जो बिज़नेस है वो काफ़ी खतरनाक तरीके से चलता है, खास करके इस सीज़न में, जैसे कि फेस्टिवल हो गया, फेस्टिवल के बाद ये शादियाँ हो गई, तो मतलब काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिलता है। अब टाइटन की हम यहाँ पर बात नहीं कर रहे हैं, टाइटन तो सबको पता है कि खतरनाक काम कर ही रही है, सोने चांदी का, घड़ी का, वो तो है ही धमाकेदार कंपनी, उसने रिटर्न दे के सबको साबित कर दिया कि मैं ही बेस्ट कंपनी हूँ। लेकिन इससे भी बहुत अच्छी कंपनी है जो इतने ही समय में आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकती है, ठीक है। तो चलिए अब वो कंपनी मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है एक हज़ार सत्रह रुपये का है। प्रीवियस क्लोज था दोस्तों एक हज़ार चौदह रुपये पचासी पैसे, ओपन होता है एक हज़ार पच्चीस रुपये, सेम प्राइस का हाई लगाता है और लो लगाता है एक हज़ार चौदह रुपये। उसके साथ ही इसका बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो देख सकते हैं। और ये कंपनी मार्केट में अभी हाल फिलहाल में आई है, ज़्यादा समय नहीं हुआ है, मतलब अभी तो ये मार्केट के जो सिद्धांत है ना वही सीख रही है कि मार्केट का माहौल कैसा रहता है, ठीक है, फिर हमें उस माहौल में कैसा ढलना पड़ता है, हमें हमारा जो बिज़नेस है वो कैसे दिखाना पड़ता है, और बिज़नेस दिखाने के बाद हमारी जो पिटाई है कैसी होती है, या हमारी, हमारा जो वेलकम है वो कैसा होता है। अभी तो यही सीख रहा है खाली, तो एक दो साल इसको सीखने में निकल जाएंगे। अगर सीखते ही सीखते दोस्तों अगर हमने इसको पकड़ लिया तो हमें ये भी बहुत कुछ दे जाएगा। जैसे छोटा सा बच्चा रहता है ना, छोटा सा बच्चा एक साल का, तो वो सीखने की कंडीशन में रहता है, तो आप उसको बहुत सारी चीज़ें सिखाने की कोशिश करते हो कि अभी से उसको अच्छी अच्छी चीज़ें सिखा दे तो वो जब बड़ा होगा तो उसको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यही है कि अभी ये मार्केट का जितना भी मूल माहौल है ये सीख रहा है, और हमने इसी समय में अगर इसको पकड़ लिया तो जब ये बड़ा होगा, जब ये आगे जाएगा तो हमें एक अच्छा रिटर्न देके जाएगा, है ना। एकदम लाइफ स्टाइल पे ये कंपनी डिसाइडेड। तो ये इसी प्रकार से मैं ये कंपनी आपको अपडेट कर रहा हूँ। अब इसका फंडामेंटल कंडीशन दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तेईस सौ तिहत्तर करोड़ की ये कंपनी है। पी ई अर्निंग रेशियो इक्यावन दशमलव छः का है, रिटर्न ऑन एम्प्लॉय पंद्रह दशमलव दो परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी बारह परसेंट, फेस वैल्यू दस रुपये की। अभी नई कंपनी है तो कोई दिक्कत नहीं। डीएमए टेस्टिंग की अगर मैं बात करता हूँ, 200 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर, 50 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर ये कंपनी ट्रेड कर रही है। इसके साथ ही कंपनी का लास्ट पाँच साल का सीएजीआर का ग्रोथ देखिए लगभग 45% का। कंपनी धीरे धीरे करके क्या कर रही है, कर्जा अपना कम कर रही है।
क्वार्टरली परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ, सितंबर क्यू में कंपनी ने 178 करोड़ की सेल्स की थी, जो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अच्छी थी। Profit कंपनी ने 14 करोड़ का निकाला था, क्योंकि थोड़ा सा महंगाई के चलते जो बिजनेस ये कंपनी करने की सोच रही थी वैसा नहीं हुआ था, क्योंकि कंपनी ने खुद आके आगे बोला था। सालाना तौर का परफॉर्मेंस दिखाता हूँ, 2017 की मैं बात करता हूँ, 325 करोड़ की सेल्स करी थी यहाँ पर पूरे साल भर में। आज यही सेल्स 577 करोड़ पर आ चुकी है। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर कंपनी का लॉस था लगभग 6 करोड़ का, लेकिन यहाँ पर कंपनी को 23 करोड़ का मुनाफा है। परसेंटेज वाइज अगर आप देखेंगे तो कंपनी का जो सेल्स है वो 50% की तेजी से आगे बढ़ रहा है, Profit जो है वो 400% की तेजी से आगे बढ़ रहा है। 400% हल्का पतला नहीं होता दोस्तों, आप अनुमान लगा सकते हैं कि एक प्रोडक्ट अगर ये कंपनी बेच रही है तो उस पर 400% का मुनाफा हो रहा है उसको। ये चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाता हूँ क्या है। प्रमोटर्स की मैं बात करता हूँ, पैंसठ परसेंट का हिस्सा है। अब एफ I और डी I को देखिए, धमाकेदार स्टेक लेके रखा है और जून क्यू के कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो सितंबर क्यू में उन्होंने स्टेक को बढ़ाया है और ये आगे भी बढ़ाएंगे, क्योंकि उनको पता है कि ये कंपनी में कितना दम है और ये लॉन्ग टर्म में कैसा रिटर्न दे सकती है। तो हम किस कंपनी की बात कर रहे हैं दोस्तों, हम यहाँ पर कर रहे हैं दोस्तों इथोस लिमिटेड की। ये कंपनी बेसिकली बनी थी दोस्तों 2007 में और ये कंपनी क्या करती है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं, India largest luxury and premium watch retail player. मतलब दोस्तों जो बड़े-बड़े ब्रांड है इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है, उनकी ये डीलरशिप करती है दोस्तों हमारे देश में। जैसे आपने देखा होगा कि वरुण बेवरेजेस कैसा है, ठीक है, वो सॉफ्ट ड्रिंक नहीं बनाता है लेकिन वो आगे रह के बनवाता है, वो डीलरशिप देता है, ठीक है, डीलरशिप देता है कि उसकी, उसके पास इंटरनेशनल ब्रांड के डीलर है, डीलरशिप है, तो वो डीलरशिप अपने देश में वो ही बांटेगा। अब अगर आपको बिजनेस करना है, मान लीजिए यूएस में आपको बिजनेस करना है, तो आप सीधा जाके नहीं कर पाओगे, आपको वहां पर कोई डीलर ढूंढना पड़ेगा जो वहां की चीज़ों को, मतलब वहां के मार्केट को कैप्चर करेगा, क्योंकि उसको वहां का पूरा नॉलेज है कि कैसा कैप्चर करना है। अगर आप जाके करोगे तो आपसे होगा ही नहीं, समय लगेगा, पैसा भी काफ़ी बर्बाद होगा। तो यही है इथोस का काम भी यही है कि जितने भी इंटरनेशनल ब्रांड है, ठीक है, उन कंपनियों की दोस्तों ये घड़ी हमारे देश में बेचती है, और वो भी इंडिया की। देखिए ये कंपनी जो है इथोस लिमिटेड, ये लार्जेस्ट लग्जरी ब्रांड की घड़ियां बेचती है और प्रीमियम क्वालिटी की घड़ियां बेचती है, और ये खाली सिंगल प्लेयर इस कैटेगरी में हमें देखने को मिलता है। वैसे अगर आप कंपेयर करोगे ना तो बहुत सारे हैं, रिटेल बिजनेस में बहुत है। बेसिकली ये कंपनी आती है रिटेल कैटेगरी में, लेकिन हम इसको रिटेल से नहीं जोड़ रहे, हम इसका जो बिजनेस है ना वो आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि अगर दो तीन लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ का अगर बिजनेस हो रहा है दोस्तों पूरे, बेटिंग इंडस्ट्री में, शादियों में इतना पैसा अगर खर्च हो रहा है, तो कितना पैसा लग्जरी ब्रांड की घड़ियों पे, प्रीमियम क्वालिटी की घड़ियों पे खर्च होगा, क्योंकि आप अगर गिफ्ट दोगे तो यही दोगे, एक माइंड में यही रहता है। पार्टी में जाओगे तब भी यही, जिसकी शादी है, ठीक है, जो रहेंगे दूल्हा दुल्हन वो भी दोस्तों अच्छी घड़ी खरीदना ही सोचेंगे कि हमारे घर हाथ में शादी के टाइम पे एक अच्छी घड़ी दिखे। और अब आपको पता ही है कि जो घड़ियाँ हैं उनका जो क्रेज़ है मार्केट में वो कितनी खतरनाक तरीके से आगे बढ़ रहा है। तो ये कंपनी हमें एक अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखा सकती है क्यू थ्री में। और अभी तो मात्र चार नवंबर से लेके दोस्तों चौदह दिसंबर तक का ही डाटा रिलीज़ हुआ था। अभी आगे भी बहुत सारी शादियां हैं, क्योंकि जिन्होंने कोरोना में अपनी शादियां निकाली थी, ठीक है, तो उससे क्या हो गया था, कोरोना में उनका शादी जो था वो बंद हो गया था, पोस्टपोन करना पड़ा था कि पूरा पेंडेमिक हट जाएगा तभी हम शादी करेंगे। तो वही शादियां हमें होते देखने को मिल रही है। तो बिजनेस आप देख सकते हैं कि इस कंपनी का कितने तगड़ी तरीके से आगे बढ़ सकता है। तो इसीलिए पूरी रिपोर्ट के माध्यम से ये कंपनी मैंने आप लोगों को अपडेट की है। तो आप इस कंपनी को फोकस में रखिए, स्टडी इस कंपनी के रिलेटेड जरूर करिए, और इस कंपनी से रिलेटेड अगर और कुछ चीज़ें भी पूछना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, प्रॉपर आपकी कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।